आज हम वैदिक काल की एस्ट्रोनॉमी और मेडिकल साइंस की बात करेंगे, जैसे कि आयुर्वेद का ओरिजिन कहाँ से हुआ। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे वैदिक एस्ट्रोनॉमी की। जैसा कि आप सब जानते हो कि वैदिक काल की स्टार्टिंग में लोगों का मेन ऑक्यूपेशन था एनिमल हस्बेंड्री। सभी लोग एनिमल्स पर ही डिपेंडेड थे, जानवरों पर ही डिपेंडेड थे। पर लेट वैदिक पीरियड के आते आते एनिमल हस्बेंड्री के साथ एग्रीकल्चर भी स्टार्ट हो गया। और जब एग्रीकल्चर की स्टार्टिंग हुई तो उसके लिए एक कैलेंडर को भी बनाना काफ़ी ज़रूरी था, जिससे कि फसल उगाने का सही टाइम, काटने का सही टाइम और बाकी की एग्रीकल्चर एक्टिविटीज़ का पता लगाया जा सके। और यही वह मेन रीज़न था जिसकी वजह से लोगों ने आसमान की स्टडी करना स्टार्ट कर दी और यहाँ से जन्मी थी हमारी वैदिक एस्ट्रोनॉमी। इसके साथ साथ जो हमारी होली और रिलीजियस प्रैक्टिसेस होती थी, जैसे कि साल के किस टाइम पर कौन सा यज्ञ होगा, कौन सा हवन होगा, वह दूसरा मेन रीज़न था एस्ट्रोनॉमी के ओरिजिन का। और वैदिक लिटरेचर से हमको ये मालूम पड़ा है कि वो लोग महीनों को मून के फेसेस से काउंट करते थे और साल को सन के मोशन के द्वारा काउंट करते थे। अब क्योंकि मून मंथ का होल नंबर एक सोलर ईयर नहीं बना सकता, इसलिए कुछ एक्स्ट्रा दिन बच जाते थे जिनको मलमास कहा गया है। ये दिनों का ऐसा पीरियड होता था जहाँ पर कोई भी रिलीजियस एक्टिविटी नहीं होती थी। साल को दो हिस्सों में डिवाइड किया गया था, पहला उत्तरयाना जब सूर्य नॉर्थ की तरफ हो और दूसरा दक्षिणयाना जब सन साउथ की तरफ मूव कर गया हो। वो लोग समर और विंटर सोल्स्टिस को भी आइडेंटिफाई कर सकते थे। इनफैक्ट यजुर्वेदा में ये बताया गया है कि एक साल में 12 महीने होते हैं और 6 सीजन होते हैं जिनको ऋतु कहा गया है। और वैदिक नामों के हिसाब से उन ऋतुओं का नाम है बसंत ऋतु, ग्रीष्म ऋतु, वर्षा ऋतु, शरद ऋतु, हेमंत ऋतु और शीत ऋतु। साथ ही साथ उन्होंने लगभग 27 तारों के नाम भी रखे और उनको सन और मून के पाथ की भी पूरी नॉलेज थी। यहाँ तक कि हमको जुपिटर और वीनस जैसे प्लेनेट का भी जिक्र देखने को मिलता है। हाँ, एक बात ज़रूर है कि वैदिक पीरियड में कोई भी नेटल एस्ट्रोलॉजी मौजूद नहीं थी। नेटल एस्ट्रोलॉजी मतलब जन्म वाली एस्ट्रोलॉजी। जब इंसान का जन्म होता है तो जो एस्ट्रोलॉजी बनाई जाती है उसको कहते हैं नेटल एस्ट्रोलॉजी। तो वैदिक पीरियड में कोई भी नेटल एस्ट्रोलॉजी मौजूद नहीं थी। उन लोगों का ये मानना था कि इंसान की लाइफ उसके जन्म से ही प्री डिसाइडेड है। अब इसके बाद आती है मेडिकल साइंस। वैदिक पीरियड की स्टार्टिंग में तो नहीं, लेकिन लेट वैदिक पीरियड में मेडिकल साइंस में काफ़ी ज़्यादा एडवांसमेंट हुआ। अथर्ववेद में पूरी वैदिक पीरियड की मेडिकल साइंस को बताया गया है।
मेडिसिन और फिजियोलॉजी के कई सारे आइडियाज़ अथर्ववेद में हैं। हालांकि आज के मॉडर्न साइंस के कंपैरिजन में अथर्ववेद के आइडियाज़ और मेडिसिन पूरी हद तक तो करेक्ट नहीं है, लेकिन उस पीरियड की बाकी की सभ्यताएं और सोसाइटीज़ के कंपैरिजन में उनकी नॉलेज काफ़ी ज़्यादा एडवांस थी। अथर्ववेद में हमको कई सारी बीमारियों का जिक्र मिला है, जैसे कि फीवर, जिसमें मलेरिया के सिम्टम्स भी मौजूद थे, cold, cough, tuberculosis, headache, tumour, indigestion और भी तरह तरह की बीमारियों का जिक्र किया गया है। एडवांसमेंट के साथ साथ कुछ रॉन्ग और गलत आइडियाज़ भी जन्म ले रहे थे, जैसे कि वो लोग ये मानने लगे थे कि ये बीमारियाँ हमारे शरीर के 3 दोषों में गड़बड़ी के कारण होती है। और वो दोष क्या हैं? वाता, पिता और काफा दोष। ऐसा माना जाता है कि ये बीमारियाँ और मलफंक्शनिंग भूत, गोस्ट और ईविल स्पिरिट के अटैक के कारण होती है, और इसलिए कई सारे मंत्र और रिचुअल प्रैक्टिसेस की जाती थी, जैसे कि हाथों में हैंड बैंड पहनना, जिनको कवच कहा जाता है। उनका ये मानना था कि उन मंत्र और प्रैक्टिसेस के द्वारा ईविल स्पिरिट और भूत दूर भागते हैं। खैर, इसी के साथ साथ अथर्ववेद में कई सारे पेड़ पौधे और जड़ी बूटियों का भी जिक्र है, जिनका इस्तेमाल उन बीमारियों को ठीक करने में किया जाता था। मेनली यहाँ पर दो टाइप के ग्रुप थे, दो तरह की ट्रीटमेंट मौजूद थी। पहला टाइप का ग्रुप वो था जो कि सुपरनेचुरल और मैजिकल प्रैक्टिसेस के द्वारा ईविल स्पिरिट और भूतों को भगाते थे, जिससे कि बीमारियाँ ठीक हो जाती थीं। और दूसरा टाइप का ग्रुप वो था जो कि पेड़ पौधे, उनकी पत्तियाँ, उनकी जड़ें और जड़ी बूटियों से बीमारियों का सही इलाज करते थे। और जो दूसरा वाला ग्रुप था जो कि पेड़ पौधों से बीमारियों का इलाज करते थे, उन लोगों को कहा जाता था भीषक। खैर, ये दूसरा वाला ग्रुप ऑफ स्कूल काफ़ी सक्सेसफुल हुआ और उनकी राइटिंग, उनके तौर तरीके और कई सारी मेडिसिनल प्लांट का जिक्र आज हमको उनकी राइटिंग में भी देखने को मिलता है। इसी ग्रुप को आगे कंटिन्यू करते हुए लेट वैदिक पीरियड के एंड में और अर्ली बुद्धिस्ट पीरियड की स्टार्टिंग में आयुर्वेद को लिखा गया, वही आयुर्वेद जिसका नाम आज हम सुनते हैं। अब कुछ लोग ये मानते हैं कि आयुर्वेद अथर्ववेद का हिस्सा है और कुछ लोग ये मानते हैं कि ये हमारे वेद का अलग हिस्सा था। खैर जो भी हो, आयुर्वेद को 8 चैप्टर्स में डिवाइड किया गया है, जिसमें मेडिसिन, सर्जरी, आँख, कान और नाक की ट्रीटमेंट, गले के डिसीज़, साइकोलॉजिकल और मेंटल प्रॉब्लम, बच्चों की ट्रीटमेंट, पॉइजन, जहर और उनके साइड इफ़ेक्ट, दवाइयों की प्रिपरेशन और उनकी केमिस्ट्री और सेक्सुअल डिसीज़ का भी ट्रीटमेंट, सब कुछ आयुर्वेद में मौजूद है। इस बात से ही आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि उस समय हमारी मेडिकल साइंस वैदिक पीरियड में कितनी ज़्यादा एडवांस रही होगी। और इस एडवांसमेंट को और भी ज़्यादा हाई लेवल पर पोस्ट वैदिक पीरियड में पहुंचाया गया।
जब मेडिकल साइंस का कमान कई सारे एमिनेंट फिजिशियंस के हाथों में सौंपा गया, जैसे कि सुश्रुत, चारक, जीवक, इनके हाथों में सौंपा गया। उनमें से एक लीडर थे सुश्रुत। खैर, उस एडवांसमेंट की बात हम आगे आने वाली वीडियोस में करेंगे, लेकिन no doubt Ayurveda medical science की उस एडवांसमेंट को रिप्रेजेंट करती है जिसका सबूत आज हमको देखने को मिलता है, क्योंकि आज भी आयुर्वेद हमारी मेडिकल साइंस की फील्ड में प्रीडोमिनेंट है। आज के समय में भी आयुर्वेद का इस्तेमाल काफ़ी बड़े लेवल पर किया जाता है। इसी बात से आप वैदिक एज की मेडिकल साइंस एडवांसमेंट का आइडिया लगा सकते हो। और आयुर्वेद इंडिया की ऐसी गिफ्ट है जिस पर हर एक इंडियन को प्राउड फील करना चाहिए। इसके बाद आता है वैदिक एज का फिलोसफिकल कंटेंट, यानी कि वेदास का कंटेंट क्या था। तो ऋग्वेदा, जिसमें भगवान की प्रेयर मौजूद थी, गॉड की वर्शिप मौजूद थी। समवेदा, जिसमें हिम्स और म्यूजिक मौजूद है। इसके बाद यजुर्वेदा, इसमें आपको बलिदान देना होगा, मीन्स वहाँ पर सेक्रीफाइसेस और रिलीजियस एक्टिविटीज़ का इन्वॉल्वमेंट है। और फाइनली अथर्ववेदा, इसमें मेडिसिन्स और मेडिकल साइंस का जिक्र है। तो वेदास का कंटेंट क्या है? मेनली हिम्स, प्रेयर और गॉड को वर्शिप करने के तरीके। उस समय के मेन गॉड थे अग्नि, वरुण, सूर्य और इंद्र। मतलब उन भगवानों की पूजा ज़्यादा होती थी जो कि बदले में उनको कुछ प्रोवाइड करते थे, जैसे कि सूर्य यानी कि सन की एनर्जी, वरुण हवा, ऐसे ही अग्नि यानी कि आग। मतलब उन गॉड्स का जिक्र आपको ज़्यादा दिखेगा जो कि बदले में आपको कुछ एनर्जी प्रोवाइड करें। और इस बेसिस पर हिस्टोरियंस को ऋग्वैदिक टाइम के लोगों की थॉट प्रोसेस के बारे में काफ़ी इसेंशियल कंटेंट मिलता है। और यही वजह है कि ऋग्वैदिक हिम्स, सॉन्ग्स और पोएम में नेचर और नेचुरल फिनोमिना के बारे में आपको काफ़ी हेल्दी रिफ्लेक्शन मिलेगा। ऐसे ही वेदास में एक और चीज़ के बारे में बताया गया है जिसको कहा जाता है लोकयाता। इसको चरवाका भी कहा जाता है। वो लोग आत्मा और सोल की एग्जिस्टेंस को नहीं मानते थे, बल्कि उन लोगों का मानना था कि इस दुनिया की सभी चीज़ें चार तत्वों से मिलकर बनी हुई हैं, जिनको चतुर्भूता कहा गया है। और ये चार तत्व थे water, air, earth and fire, मतलब अग्नि, हवा, जल और ज़मीन। और फिर बाद में एक और तत्व को भी जोड़ा गया, स्काई यानी कि आसमान। ऐसा माना जाता था कि जब भी इंसान मरता है तो उसकी बॉडी, उसका शरीर, उसकी आत्मा ना ही हेवन में, ना ही हेल में, ना ही स्वर्ग में जाती, ना ही नर्क में, बल्कि वो इन चारों तत्वों में जाकर मिल जाती है। मतलब ओल्ड वैदिक पीरियड के लोगों का ये मानना था कि इस दुनिया की सभी चीज़ें पांच तत्वों से मिलकर बनती हैं और जब इंसान की डेथ होती है तो वो ना ही हेल में जाता है ना ही हेवन में जाता है, बल्कि उसकी सोल इन चारों चीज़ों में जाकर मिल जाती है। आप खुद ही देखिए उनकी सोच कितनी एडवांस थी। आज की मॉडर्न साइंस तो कहती है कि जब इंसान मरता है तो हमारे शरीर की सारी केमिकल रिएक्शन रुक जाती हैं और जो एनर्जी, जो भी इंफॉर्मेशन हमारे अंदर रहती है वह इस नेचर में जाकर मिल जाती है। खैर जो भी हो, लेकिन ये बात काफ़ी अच्छी है कि उन लोगों ने अपने आसपास की चीज़ों को, इस दुनिया को नेचुरल फिनोमिना और मटेरियल प्रोसेस से समझने की कोशिश की। लेकिन लेटर वैदिक पीरियड के आते आते ज़्यादातर रिचुअल प्रैक्टिसेस होने लगी थीं।
जैसे कि यज्ञ, ईविल स्पिरिट, आत्मा, भूत, सब रिचुअल प्रैक्टिसेस स्टार्ट हो चुकी थी। हाँ, बट काफ़ी ज़्यादा एडवांसमेंट भी हुआ था। तो आज हमने एस्ट्रोनॉमी, मेडिकल साइंस और वेदास के कुछ कंटेंट को जाना। इसमें I think आप ये समझ गए होंगे कि उस समय हमारी साइंस कितनी एडवांस थी, आयुर्वेद में मेडिकल साइंस को कितने एडवांस लेवल पर ले जाया गया। अब इसके बाद आगे आने वाली वीडियो में हम कुछ क्लेम्स के बारे में जानेंगे। लाइक कुछ लोग मानते हैं कि आर्यंस इंडिया में ही ओरिजिनेट हुए थे, उनका जन्म यहीं पर हुआ था। ऐसे ही और भी कई सारे क्लेम्स। लेकिन फ़िलहाल आज की वीडियो में बस इतना ही। I hope आपको यह वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। अगर ऐसा है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, और अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आगे आने वाली कोई वीडियोज़ और अपडेट्स आपसे मिस ना हो पाएँ।